खम्बागनी आज की डेली टिप का टॉपिक है, आप सबकी रिकमेंडेशंस पर बेस्ड है। हमारे जो वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, जो हमारे घर पे मदर्स हैं, जिनको बेबी को संभालना होता है, वो टाइम मैनेजमेंट कैसे करें, कैसे एग्जाम को क्रैक करें कम से कम टाइम के अंदर। देखिए होता क्या है हमारे साथ, हम सब बड़े खुश होते हैं जब कोई नया फ्रेंड दोस्त मिलता है, जब कोई पड़ोस में नया दोस्त आता है। पहले दो दिन हम बड़ा खुश रहते हैं, तीसरे दिन क्या होता है ये सिनेरियो, अरे यार ये तो घर पे ही बैठ के पढ़ती है, इसको कोई काम वाम है नहीं, चौदह बारह घंटे इसको मिलते हैं, मुझे तो बेबी को संभालना है, मुझे तो दो ही तीन घंटे मिलते हैं, मैं तो नहीं पढ़ सकती। या कोई ऑफिस जॉब में है, हमें तो डेली सुबह शाम ट्रेवल भी करना पड़ता है, नौकरी भी करनी पड़ती है, ये लोग देखो घर पे बैठ के स्टूडेंट लाइफ है, आराम से तैयारी कर रहे हैं। कुछ समझ में आया हमें करना क्या है? हमें ये सोचना छोड़ना होगा। क्यों? क्योंकि हम सबके लिए every second counts, every second counts means every second counts. हम ये सोचना अफोर्ड नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। अब बात करते हैं हमारे पास कितने घंटे होते हैं। वीकडेज की बात करूं तो चार घंटे होते हैं। ऐसे में क्या कर सकते हैं? स्मार्ट हार्डवर्क कर सकते हैं, थ्री पी प्रिंसिपल अपना सकते हैं और सबसे ज्यादा यूटिलाइज करेंगे वीकेंड्स को। वीकेंड्स को, वीकेंड्स हमारे लिए चाबी है एक, मतलब बिल्कुल एक ये समझ लो कि बंद ताले की चाबी है जिसमें हमारी सबसे ज्यादा पढ़ाई होने वाली है। थ्री पी प्रिंसिपल क्या है? पहला प्रिंसिपल है प्रायोरिटाइज योर टास्क। हमें ये देखना है कौन सा काम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा काम सबसे कम इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए आप अपने काम को चार पार्ट्स में डिवाइड करें। वो काम जो अर्जेंट भी है, इंपॉर्टेंट भी है, जैसे ऑफिस जाना, आपको जाना ही होगा, ये काम करना ही है, तो डू इट नाउ, उसको अभी कर लो। कुछ काम ऐसे हैं जो अर्जेंट है लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है, तो उसको किसी और को हैंड ओवर कर दो अगर कर सकते हो तो। तीसरा, कुछ काम इंपॉर्टेंट तो है लेकिन अर्जेंट नहीं है, जरूरी नहीं है, तो उसके लिए प्लानिंग करो, उसको थोड़ा टाला जा सकता है कि ये काम हम कब करेंगे। और कुछ काम ऐसे हैं जो ना इंपॉर्टेंट है ना अर्जेंट है, जैसे कि वीकेंड्स पे मूवी देखने जाना, पार्टी में किसी की एंगेजमेंट है, फ्रेंड की शादी है, तो ये तो हम लोगों को जो वर्किंग प्रोफेशनल या मदर्स हैं उनको छोड़ना ही होगा, वो छोड़ दो, उस टाइम को पढ़ाई के लिए यूटिलाइज करो। दूसरा प्रिंसिपल है पेरिटो प्रिंसिपल, मतलब वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए 20% एफर्ट्स हमें डालने होंगे जिससे 80% रिजल्ट आए। ऐसा कैसे कर सकते हैं? वो एफर्ट्स कौन सी चीजें होंगी 20%? आप एक सब्जेक्ट के लिए 10 किताबें नहीं पढ़ सकते। राजस्थान हिस्ट्री के लिए एक ही किताब लें, अपने उसको बिल्कुल फिल्टर कर ले आप अपने सिलेबस को, अपने सब्जेक्ट्स को और अपनी बुक लिस्ट को फिल्टर कर ले कि मुझे कम से कम पढ़ के ज्यादा से ज्यादा मार्क्स लाने हैं। Unacademy प्लस पे जुड़ जाओ, आपका मटेरियल कंप्लीट हो जाएगा, आपको कंटेंट मिल जाएगा, आपका काम क्या रह जाएगा, रिवीजन करना और MCQs प्रैक्टिस करना। तो 20% पे ज्यादा फोकस करके हम लोग 80% रिजल्ट ला सकते हैं। फिल्टर करो कम से कम। एक करंट अफेयर्स के लिए जरूरी तो नहीं है कि हमें 10 मैगजीन पढ़नी है, हमारा काम 2 मैगजीन पढ़ के भी चल सकता है। तो ये चीज करनी है, ठीक है। तीसरा प्रिंसिपल है पोमोडोरो प्रिंसिपल। वर्किंग प्रोफेशनल्स के पास टाइम कब होता है? सुबह 1 घंटा, ट्रेवलिंग का 1 घंटा, वापसी में ट्रेवलिंग का 1 घंटा और रात को 1 घंटा, इतना टाइम आप निकालें, लंच टाइम छोटा मोटा, ठीक है। तो उसमें करना क्या है, 25 मिनट हमको लोगों को पढ़ना है, 5 मिनट का ब्रेक, 25 मिनट पढ़ना है, फिर 5 मिनट का ब्रेक। इस तरह से करते करते जब आपका 1 घंटा या सवा घंटा हो जाता है, उसके बाद 15 मिनट का लॉन्ग ब्रेक लेना है। ये करके देखो, ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड है, वर्कआउट करता है। इसमें चेंजेस क्या कर सकते हैं, 25 मिनट की जगह आप एक साथ सीधा 40-45 मिनट के लिए पढ़ सकते हैं और फिर 10 मिनट का ब्रेक ले सकते हैं। ये काम आएगा आप लोगों को, ट्राइड एंड टेस्टेड है, ठीक है। और हम लोगों को क्या करना है, remove distraction, social media, WhatsApp, Facebook, उसको बार बार चेक करना छोड़ दो। वर्किंग प्रोफेशनल्स को छोड़ना ही होगा। सबसे पहले सबसे मुश्किल काम कर लो, उससे हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, हम काफी रिलैक्स रहेंगे, उसके बाद वाले कामों को जल्दी जल्दी कर पाएंगे। और डोंट स्किप. अगर मान लो किसी दिन ऑफिस से लेट हो गए, रात को 1 घंटा करने का टाइम नहीं है आपके पास, आपको बहुत नींद आ रही है, थक गए हो, आप सोच रहे हो कि अब तो मेरा टाइम कंप्लीट हो गया, अब नहीं मैं पढ़ सकता, तो 1 घंटा नहीं पढ़ सकते तो क्या हुआ, 15 मिनट तो पढ़ो, स्किप मत करो, 15 मिनट पढ़ो, वो आपको एक मोराल देगा, कॉन्फिडेंस देगा, आपकी तैयारी सही दिशा में जाएगी। हम लोग स्किप करना अफोर्ड नहीं कर सकते। वीकली टारगेट्स बनाओ, डेली गोल कार्ड बनाओ। एक दिन में कोई जरूरत नहीं है ज्यादा सब्जेक्ट करने की, आप एक ही सब्जेक्ट रखो, एक या मैक्सिमम 2 सब्जेक्ट्स, 2-2 घंटे आप उसको डिसाइड कर लीजिए। ये स्ट्रेटजी काम आने वाली है। 3P principle, priority, Pareto, Pomodoro, distraction avoid कर दो, छोटे छोटे टाइम को यूटिलाइज करना शुरू कर दो, एवरी सेकेंड काउंट्स। टिप कैसी लगी आप सब मुझे बताएंगे जरूर, मेरे बारे में सब जानते हैं, आरएएस प्रीलिम्स मेंस को क्रैक करने का एक्सपीरियंस है, यूटिलाइज करेंगे Unacademy प्लस पे। तरुणा लाइव मेरा रेफरल कोड है, इसको यूज कीजिएगा 10% डिस्काउंट के लिए। और डेली मेरा सेशन होता है 7:30 बजे यूट्यूब पे, आप सभी पधारिएगा। मेरा फेसबुक पेज है, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, मुझसे बात कर सकते हैं। और लास्ट में प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिएगा, आपके शब्द मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सब अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। कल मिलूंगी नई डेली टिप के साथ, तब तक आप सबको मेरी घनी घनी राम राम।